भारत के टॉप दस हिल स्टेशन हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं भारत के टॉप दस हिल स्टेशन के बारे में, जहां जाना हर किसी का सपना होता है Hill Stations का नाम सुनते ही दिमाग में आता है वहां का मौसम, सुन्दर्ता, मनरंजन और खाना यही कारण है कि कई लोग हर साल अलग-अलग Hill Stations पर जाना पसंद करते हैं खास कर गर्मियों के मौसम में जब Hill Stations किसी स्वर्ग से कम नहीं होते वैसे तो भारत के हर एक शहर के पास कोई ना कोई Hill Stations है पर आज हम ऐसे आपको 10 Hill Stations के बारे में वताएंगे ताकि आपको इस साल अपनी पसंदीदा जगह चुनने में ज्यादा मेहनत ना करनी पड़े 10. मनसूरी तो चलिए शुरू करते हैं मनसूरी से मसूरी उत्राखंड राजे के देहरादून से 35 किलोमीटर की दूरी पर है इस Hill Stations से शिवालिक परवतमाला और दून घाटियों का नजारा देखते ही बनता है इस जगह का नाम मनसूर नाम की जहाड़ी से लिया गया है जो इस ख्षेत्र में बहुत अधिक पाई जाती है गर्मियों में यहां कम उसम सुहावना रहता है और सर्दियों में यह बरफबारी का मज़ा भी लिया जा सकता है अगर आप भी यहां जाने की सोच रहे हैं तो यहां के कैम्टी फॉल, लाल टिबबा, ज्वाला देवी मंदर और ज़री पानी ज़रने को जरूर देखें 9. अल्मोडा अल्मोडा को भारत का स्विजलेंड भी कहा जाता है यहां के बर्फ के पहाड, रूई जैसी सफेद बर्फ, हरी भरी घास, सुन्दर ज़रने और यहां से सुन्दर द्रिश्य इस हिल स्टेशन की सुन्दरता में चार चांद लगाते हैं यहां पहुचकर आप अपनी थकान को पल भर में ही भूल जाएंगे यहां का नैना देवी मंदिर, ब्राइट एवं कॉर्नर, चितई मंदिर, कटार मल मंदिर, बीनरस और कोसी देखने के योग्गे है अगर आप ट्रेकिंग के शौकीन है, तो भी अलमोडा आप के लिए उप्युक्त है माउंट आबू माउंट आबू राजस्थान का इकलोता हिल स्टेशन है, जहां राजस्थान में इतनी गर्मी पढ़ती है, वहीं माउंट आबू में तापमान कम रहता है आज ही नहीं बलकि कई सालों पहले जब राजस्थान के राजा महराजा गर्मी से बेहाल हो जाते थे तो राहत पाने के लिए वो भी माउंट आबू ही आया करते थे पहाणों से घिरा हुआ यह हिल स्टेशन सुंदर कलाकृतियों वाले मंदिरों से भरा है यह जगह केवल हिंदूों की ही नहीं बलकि जैन धर्म के लोगों के लिए भी बेहत महत्वपूर्ण है राजस्थान के राजसी संस्कृति की जलग भी इस थान पर साफ देखने को मिलती है पशिम बेंगाल के सिली गुडी से 80 किलोमीटर दूर यह हिल स्टेशन किसी जन्नत से कम नहीं है दार्जलिंग की सुंदर्ता का जादू ही है जिसकी कारण यहां हर मौसम में लोगों की भीड रहती है यह एक ऐसी जगह है जहां आपको भी अपने जीवन में कम से कम एक बार जरूर जाना चाहिए यहां की सुंदर्ता ही नहीं बलकि यहां उगने वाली चाय भी पूरे संसार में प्रसिद्ध है यह हिल स्टेशन को अंग्रेजों के समय में ही विक्सित हो गया था अगर आप यहां जा रहे हैं तो यहां की टॉय ट्रेइन की यात्रा करना ना भूलें केरल राज्ये का यह हिल स्टेशन भारत के ही नहीं बलकि विदेशों में भी प्रसिद्ध है यह हिल स्टेशन अंग्रेजों के समय से ही प्रसिद्ध है अंग्रेजों के समय में ये उनका ग्रीश में कालीन रिजॉट हुआ करता था मुनार शब्द असल में एक मल्यालम शब्द है जिसका मतलब होता है तीन नदियों का संगम मुनार में मधुर पुजह, नला थन्नी और कुंडाली नदियां एक ही जगा पर मिलती है मुनार अपने भेतरीन मौसम के साथ-साथ यहां दूर-दूर तक फैले चाय के बागान, चोटी-चोटी नदिया और जहरने के लिए भी प्रसिद्ध है हमारी लिस्ट में पांच विस थान पर है मनाली रिशी मनू का घर माने जाने वाला मनाली किसी पहचान का महताज नहीं है मनाली को इसकी संदर्ता के साथ-साथ इसके हिंदूओं के लिए धार्मिक महत्व के लिए भी जाना जाता है मनाली तक महचना बहुत ही आसान है और यहां आपको अपने मनरंजन के लिए वो सब कुछ मिल जाएगा जैसे रिवर राफ्टिंग, पेराग्लाइडिंग, ट्रेकिंग, हाइकिंग, आदी यहां कई ऐसे स्थान हैं जहां आपको जरूर जाना चाहिए जैसे हिडिम्मा मंदिर, विशिष्ठ कुंड, मनीकरण, रोतांग पास, सोलंग नाला इसलिए जब भी यहां जाएं अतिरिक्त समय निकाल कर जाएं उटी शहर उधग मंदलम के नाम से भी जाना जाता है जो तमिलनाडू ही नहीं बलकि करनाटक राज्ये की सीमा से भी सटा हुआ है इस हिल स्टेशन पर पहुँचने के लिए आप वायू यान, ट्रेन या बस किसी का भी प्रयोक कर सकते हैं इसके साथ ही यहाँ चलने वाली टोई ट्रेन भी आपको जरूर भाईगी दक्षिन भारत के अन्न स्थानों की तुल्ला में यहाँ कमोसम हमेशा ठंडा और खुशनुआ रहता है इसलिए गर्म कपड़े साथ ले कर जाएं डोडा बेटा चोटी, वाटनिकल गार्डन, उटी जील, काल हटी जल प्रपात, कोटा गिरी हिल यहाँ के दर्शनी स्थानों में से है तीन नैनी ताल उत्राखंड नैनी ताल को जाना जाता है अपनी जीलों के लिए यह जगा पूरी तरह से जीलों से घिरी हुई है उत्राघंड का यह हिल स्टेशन परियटकों का पसंदीदा स्थान है आपको चाहे अपने दोस्तों के साथ घूमना हो या परिवार के साथ कुछ अच्छा समय बिताना हो हर तरह से यह स्थान आपके लिए परफेक्ट है गर्मियों में नैनिताल की घुपसूरती और ठंडा मौसम सैलानियों को अपनी तरफ खीज लाते हैं और सर्दियों में बरफबारी और विंटर स्पोर्ट्स इसे और भी आकर्शक बना देते हैं यहां कि संदर्ता ही काफी है किसी को भी पागल करने के लिए दो शिमला हिमाचल प्रदेश दूसरे स्थान पर है शिमला हिमाचल प्रदेश के इस छोटे हिल स्टेशन को पहाडों की रानी के नाम से भी जाना जाता है यह अंग्रेजों की ग्रीश में कालीन राजदानी थी यहां की सुन्दर्ता को शब्दों में बताना बहुत ही मुश्किल है यह एक ऐसी जगा है जहां की हर चीज अनोखी है फिर वो चाहे यहां का मॉल रोड हो या जाकू मंदर मशोबरा हो या कुफरी शिमला की हरे इक जगह में आपको ब्रिटिश समय की जलग देखने को मिलती है सर्दियों के समय में यहां जम कर बर्फ गिरती है और साल के अन्य महीनों में यहां का मौसम ठंडा रहता है एक श्रीनगर कश्मीर किसी शायर ने कश्मीर के बारे में कहा था कि अगर इस धर्ती पर कहीं स्वर्ग है तो वो यहीं है यह जगह है ही इतनी खूबसूरत कि इसे देख कर किसी के भी मूँ से यह निकले यह एक ऐसा शहर है जिसमें कोई कमी नहीं है सुन्दर जीले, धारमेक स्थान, चारो और हरी भरी जमीन हाउस बोट इस थान को हर तरह से संपन्न बनाते है इस थान की सुन्दरता को देखने का सपना मेरी तरह कई लोगों ने देखा होगा पर पिछले कई सालों से यहां फैले आतंगवाद के कारण यहां कम लोग ही पहुँच बाते हैं उम्मीद है कि आने वाले सालों में यहां शांती पूर्ण मौहौल हो ताकि हम यहां जाने का अपना सपना पूरा कर पाएं हमारे इस वीडियो को देखने का धन्यवाद अगर यह आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और इस पर कमेंट करके हमें वताएं कि अगर आपको मौका मिले तो आप इन में से कौन से हिल स्टेशन जाना पसंद करेंगे इसके साथ ही हमारे अन्य वीडियो को भी जरूर देखें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अटेन बित्शां हमारे ना वीडियो करें कि अ可ईके लाट आपको मौका मौका लग्पben जरूर आपको भी जजए